Spinal tuberculosis या मणकों का tuberculosis spine में होने वाला टीबी infection है, जो कि मणकों या डिस्क को गलाकर धीरे धीरे spine में पस बना देता है। Spine का tuberculosis किसी और tuberculosis की तरह ही होता है, जिसको कि हम दवाइयों से पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। लेकिन spine के tuberculosis में जो मेन दिक्कत होती है वो ये कि अगर मणके एक लेवल से ज़्यादा गल जाएं या डिस्क गल जाए या हड्डी गल के आगे की तरफ झुकने लगे तो नसों को दबाने या खींचने लग जाती है। इसकी वजह से पैरों में सुन्नपन, भारीपन, मोशन यूरिन का कंट्रोल जाना, पैरों की ताकत जाना या हाथ में कंपन होना, इस तरह की दिक्कतें शुरू हो सकती हैं। Spine tuberculosis में सबको सर्जरी की ज़रूरत नहीं होती। अगर हम जल्दी ही spine tuberculosis को पकड़ लेते हैं तो सिर्फ दवाइयों से और रेस्ट से ही ये ठीक हो जाता है और कोई सर्जरी की ज़रूरत नहीं होती। सर्जरी की ज़रूरत तब होती है कि अगर मणके इतने गल जाएं कि कूबड़ बनने लगे या फिर नसें दबने लग जाएं, जिसकी वजह से सुनपन, भारीपन या चलने में दिक्कत हो या पैर में क्रैम्प्स पड़ने शुरू हो जाएं या पैरालिसिस होने लग जाए, तब हमें सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है। Spine tuberculosis में सर्जरी अक्सर हम पीछे की तरफ से करते हैं और इसको हम मिनिमली इन्वेजिव तरीके से या ओपन तरीके से दोनों से कर सकते हैं। इसमें हम spine को स्क्रू और रॉड लगा के फिक्स कर देते हैं अगर मणके गल रहे होते हैं, प्लस जो पस या गंदा टिश्यू spine को, spine की नसों को दबा रहा होता है उसको हम खोल देते हैं। इससे डीकम इसको डीकम्प्रेशन सर्जरी कहते हैं, जिससे पैरों में ताकत वापस आ जाती है, चलना फिरना फिर से शुरू हो जाता है और मोशन यूरिन का कंट्रोल भी वापस आ जाता है। इस सर्जरी को अगर हम टाइमली कर देते हैं तो पेशेंट पूरी तरह से नॉर्मल हो जाता है। सर्जरी के बाद भी मरीज़ की नौ महीने या एक साल के करीब तक दवाइयाँ चलती हैं, लेकिन सर्जरी के बाद कम से कम हम मरीज़ को ब्रेस पहन के चलना अलाउ कर देते हैं, जिससे कि नस पे दोबारा असर नहीं आता। Spine tuberculosis पूरी तरह से ठीक हो सकता है, टाइमली इसका इलाज कराएं। और अगर आपको पैर में या हाथ में सुन्नपन, भारीपन, कमज़ोरी या दर्द, तेज़ दर्द की शिकायत हो रही हो तो अपने spine स्पेशलिस्ट को ज़रूर दिखाएं। हो सकता है आपको सर्जरी की ज़रूरत हो। Thank you.